चलिए स्टार्ट करें। चले भाई, तो हमने शुरुआत किया था एक धर्म जिसका नाम क्या था? बौद्ध धर्म। जब रिकॉल करेंगे फिर आगे बढ़ेंगे, कहानी को आगे बढ़ाएँगे। तो भाई हमने ये देखा कि हमारे पास दो ऐसे गणतंत्र व्यवस्था थी जो गौतम बुद्ध से रिलेटेड है। एक क्या है? क्या है? मैंने गणतंत्र बोला, रामग्राम के कोली और कपिल वस्तु के सांख्य। तो रामग्राम के कोली और कपिल वस्तु के सांख्य के बीच में एक नदी बहती है, नाम क्या है? क्या नाम है? रोहित नदी। और हमने देखा कि इसी रोहित नदी को लेकर विवाद होता है किनके बीच में? दो राजाओं के बीच में, एक क्या? सुधोधन और राजा अजन। तो जो सुधोधन था और जो राजा अजन है, इनके बीच का ये जो विवाद जो है ये सुलझे कैसे? वैवाहिक संबंध से। और किनके किनके बीच विवाह होगा? सुधोधन और महामाया। और महामाया कौन थी? अजातशत्रु, तो राजा अजन की पुत्री। चलो ठीक है, मैं फिर से मैं लिख देता हूं। तो भाई हमारे पास दो गण हैं, नाम क्या है? सांख्य गण और कोलीय गण। सांख्य गण की राजधानी क्या है? कपिल वस्तु। क्या है? कपिल वस्तु। और कोलीय गण की राजधानी क्या है? रामग्राम। और हमको ये मालूम है कि इन दोनों के बीच में एक नदी बह रही है, नाम क्या है? नाम क्या है? रोहित नदी। तो ये नदी कौन सी है? रोहित नदी। हमने ये देखा कि ये जो आपके कौन है? कौन? रामग्राम। यहाँ पर राजा कौन था? राजा अजन। और राजा अजन की पुत्री कौन थी? महामाया। और महामाया का जो विवाह होगा वो किनसे होगा? कपिल वस्तु के राजा कौन? सुधोधन से। किसे? सुधोधन से। ठीक है, ठीक है। फिर हमने देखा था कि पांच ईसा पूर्व को गौतम बुद्ध का क्या हुआ? जन्म हुआ। और गौतम बुद्ध के जन्म के पश, कितने कितने दिन पश्चात? सात दिन के पश्चात माँ महामाया का क्या हो गया? निधन हो गया। फिर उसके बाद एक ऋषि आएँगे, इसका नाम क्या होगा? ऋषि अजित। और ऋषि जो अजित है, ये क्या करेंगे? गौतम बुद्ध का नामकरण करेंगे और नामकरण क्या करेंगे? सिद्धार्थ। तो गौतम बुद्ध का जो बचपन का नाम वो क्या है? सिद्धार्थ है। क्या है? सिद्धार्थ है। फिर हमने देखा कि भाई गौतम बुद्ध के बचपन नाम सिद्धार्थ है और कई ऐसे गुरु आएँगे जो गौतम बुद्ध का भविष्यवाणी करेंगे कि आने वाले समय में क्या बनेंगे? चक्रवर्ती सम्राट या बुद्ध बनेंगे या एक संन्यासी बनेंगे। वहीं पर एक कौंडिल्य ब्राह्मण था जिन्होंने क्या बोला था कि इनकी बस एक ही गति है, वो क्या है? संन्यासी की ओर। जिसके बाद परेशान हो जाएँगे इनके पिता, क्योंकि इनका पिता हमेशा ये चाहते थे कि मेरा पुत्र हमेशा क्या बने? राजा बने। तो ये अपने पुत्र को हर प्रकार का सुख सुविधा देंगे और इनको बाहर जाने ये नहीं देंगे। और इनके घर, इनके पैलेस में ही तीन अन्य पैलेस का क्या हो जाएगा? निर्माण हो जाएगा। और वो पैलेस कब कब का होगा? एक ग्रीष्म ऋतु का, एक वर्षा ऋतु का और एक शीत ऋतु का। फिर हमने देखते हैं कि ये जो गौतम बुद्ध है, जिनको हमने क्या बोला? सिद्धार्थ बोला। सिद्धार्थ जिनका 16 वर्ष की आयु में विवाह होगा और 16 वर्ष की आयु में विवाह किनसे हो जाएगा? यशोधरा से। किससे होगा? यशोधरा से। तो गौतम बुद्ध की जो पत्नी है उनका नाम क्या है? यशोधरा है। यशोधरा से विवाह होने के बाद ये बाहर निकलेंगे अपने सारथी, जिनका नाम क्या था? छंदक। नाम क्या था? छंदक। और इनका जो घोड़ा था उसका नाम क्या था? कंथक। बाहर जाएँगे, ये चार चीजों को देखेंगे। और वो चार चीज क्या क्या था? एक बूढ़ा आदमी, एक बीमार आदमी और एक एक शव। एक क्या देखेंगे? ये शव देखेंगे। और अंत में क्या देखेंगे? एक संन्यासी। और एक किनसे प्रभावित हो जाएँगे? संन्यासी से। किससे प्रभावित होंगे? ये संन्यासी। ये भी हमने देखा था। उसके बाद ये घर आएँगे, घर में इनको पता चलेगा भाई इनको एक पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई है, नाम क्या है? राहुल। तो राहुल इनके क्या है? पुत्र है। हालाँकि मैंने आपको बताया था कि जो माँ महामाया है, ये सात दिन के पश्चात ही इनका क्या हो गया था? निधन हो गया था। तो इनका पूरा लालन पोषण करने वाली कौन थी? प्रजावती गौतमी। और जो प्रजावती गौतमी, ये इनकी क्या थी? मौसी। तो इनकी मौसी ही इनका क्या की? लालन पोषण। और प्रजावती गौतमी का भी विवाह किससे हो जाएगा? सुधोधन से। और इन दोनों से इनको एक पुत्र और एक पुत्री की प्राप्ति होगी। पुत्र का नाम क्या होगा? नंद। और पुत्री कौन होगी? नंदा। तो नंद और नंदा इनकी क्या है? सौतेले भाई और सौतेली बहन। फिर हमने देखा कि ये जो आपके कौन थे? गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध 29 वर्ष की उम्र में क्या कर देंगे? गृह त्याग करेंगे। जब ये 29 वर्ष की उम्र में ये गृह त्याग करेंगे तो हमको ये मालूम है कि इस गृह त्याग के पीरियड को हम क्या बोलते हैं? महाभिनिष्क्रमण।
निष्क्रमण। क्या बोलोगे आप? महाभिनिष्क्रमण। इसके बाद हम, हाँ, इसके बाद हमने ये देखा कि भाई 29 वर्ष के आयु में जब ये गृह त्याग करेंगे तो सबसे पहले कहाँ जाएंगे? अनुमीय नगर। और जब ये अनुमीय नगर जाएंगे तो इसी अनुमीय नगर में, इसी अनुमीय नगर में एक नदी बहती है, इसका नाम क्या है? अनोबा। और इसी अनोबा नदी के किनारे, इसी अनोबा नदी के किनारे ये अपने पूरा वस्त्र क्या कर देंगे? त्याग करेंगे। और वस्त्र त्याग करके कौन सा वस्त्र पहनेंगे? सन्यासी वस्त्र। ठीक है, तो ये सन्यासी वस्त्र यहां पर धारण कर लेंगे। कौन? गौतम बुद्ध। क्लियर है ये? इसके आगे कहां जाएंगे? अनुमीय नगर से कहां जाएंगे ये? राजगिरी। राजगिरी में इनका मुलाकात किससे होगा? बिंबिसार से। किससे होगा? बिंबिसार से। फिर बिंबिसार से मुलाकात करने के बाद ये कहाँ जाएंगे? अलार कलार आश्रम। तो अलार कलाम आश्रम में जाकर ये अपने पहले गुरु किसको बनाएंगे? अलार कलाम को। अलार कलाम आश्रम में इनको पांच लोग मिलेंगे। और पांच ब्राह्मण कौन कौन थे? कौंडिन्य, उसके बाद अस्साजी, उसके बाद वप्पा, उसके बाद भादिया, और भादिया के बाद कौन? महानामा। तो ये पांच ब्राह्मण इनको मिलेंगे कहां पर? कहां पर मिलेंगे? अलार कलाम आश्रम में। तो अलार कलाम इनके पहले क्या होंगे? गुरु होंगे, जो सांख्य दर्शन के क्या थे? दार्शनिक थे। फिर अलार कलाम से मुलाकात करने के बाद ये कहाँ जाएंगे? रुद्रक, रुद्रक रामपुत्र से मिलने। और रुद्रक रामपुत्र इनके क्या होंगे? दूसरे गुरु होंगे। और रुद्रक रामपुत्र से मिलने के बाद ये कहाँ जाएंगे? उरुवेला वन। और इसी उरुवेला वन में ये लोग 12 साल का क्या करना चालू करेंगे? तपस्या करना चालू करेंगे। यहां तक हमने कल पढ़ा था, यहां तक हमने कल पढ़ा था। अब इसके आगे का चीज हमको देखना है, है ना? इतनी हमने पढ़ा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मत गिर जा भाई, आगे आइए। चलिए भाई, तो हमने ये देखा कि महात्मा बुद्ध और महात्मा बुद्ध के, हाँ नहीं ये उल्टा है, हो रहा है, हो रहा है, ठीक है। महात्मा बुद्ध और महात्मा बुद्ध के पांच कौंडिल्य ब्राह्मण, महात्मा बुद्ध के पांच कौंडिल्य ब्राह्मण यहां पर क्या कर रहे हैं? आप तपस्या कर रहे हैं। और हम तपस्या कहां कर रहे हैं? कहां कर रहे हैं? उरुवेला में। कहां कर रहे हैं? उरुवेला में। तो फिर से मैं एक मैप बनाऊंगा किसका? बिहार का। और उसी बिहार के उस मैप में हमको समझना है, ठीक है। चलिए, तो ये हमारा एक राज्य है और ये राज्य कौन सा है? बिहार है। अगर ये बिहार राज्य है तो आपको मालूम है कि बिहार राज्य के बीचों बीच एक नदी बह रही है, नाम क्या है? गंगा नदी। नाम क्या है? गंगा नदी। इस गंगा नदी से मिलने वाली एक नदी कौन सी है? घाघरा। घाघरा के बाद गंडक, गंडक के बाद बूढ़ी गंडक, बूढ़ी गंडक के बाद कोसी, कोसी से एक नदी मिलेगी कमला। क्या मिलेगी? कमला। इसके बाद एक और नदी यहां से कौन सी? महानंदा। क्या है? महानंदा। नीचे से एक नदी आ रही है अमरकंटक से, कौन सी?
कौन सी? सोन नदी। सोन नदी के बाजू में कौन सी? पुनपुन नदी। पुनपुन नदी के बाजू में कौन सी? कौन सी नदी? फाल्गु नदी। क्या नदी है? फाल्गु। ठीक है, यहाँ से एक नदी आएगी अजॉय। क्या आएगी? अजॉय नदी। बाद में देखते हैं। क्लियर ये? अब ये ध्यान दो, आपको ये मालूम है कि अगर ये हमारा बिहार है, अगर ये हमारा बिहार है तो बिहार में ठीक यहाँ पर क्या है? पटना। यहाँ पर क्या है? पटना। और पटना के ठीक ऊपर में क्या है? वैशाली। क्या आपका? वैशाली। और वैशाली के ठीक ऊपर में क्या है? मुजफ्फरनगर। क्या आपका? मुजफ्फरनगर। ये पटना है तो पटना के नीचे क्या है? नालंदा। क्या आपका? नालंदा। और इसी नालंदा के नीचे ठीक यहाँ पर आपको क्या मिलेगा? गया। क्या मिलेगा? गया। तो गया जो है वो कौन कौन सी नदी किनारे है? एक आपका क्या? पुनपुन। क्या आपका? पुनपुन। और एक क्या आपका? फाल्गु। एक क्या है? फाल्गु। और मैंने आपको बताया था कि जो पुनपुन नदी है, हालांकि ये पुनपुन नहीं है, सॉरी, ये तो सोन नदी है, ये सोन नदी है, ठीक है, इसको काट देते हैं। ये आपकी पुनपुन है। ये क्या है? पुनपुन। ये पुनपुन है और ये क्या है? फाल्गु है। ये क्या है? फाल्गु। और यहाँ आपका गया है, ठीक है। पुनपुन और फाल्गु के बीच में क्या है? गया है। और मैंने आपको ये बताया था कि जो पुनपुन नदी है इसका एक और नाम क्या है? निरंजना। क्या नाम है? निरंजना। मतलब अगर क्वेश्चन में पुनपुन नहीं लिखा रहेगा तो क्या लिखा रहेगा? निरंजना। और फाल्गु का एक और नाम क्या है? लीलाजन। क्या लिखेगा? लीलाजन। ठीक है, तो गया किस किनारे है? पुनपुन नदी और फाल्गु नदी। और इसी को हम और क्या बोलते हैं? निरंजना नदी और लीलाजन नदी। निरंजना नदी और लीलाजन। ठीक, यहां पर क्या पर है? पश्चिम चंपारण। यहां पर क्या है? वेस्ट चंपारण। यहां पर क्या है? सुपौल। और यहां पर क्या है? आ, किशनगंज। यहां पर क्या है? किशनगंज। और ये आपका सीवान। बस ये सब देखते रहो। ये पटना है, पटना के नीचे क्या है? नालंदा। क्या आपका? नालंदा। ठीक है, इस पटना में क्या है? राजगीर है। क्या आपका? राजगिरी। क्लियर है? अब ये कहां गए हैं भाई? ये यहां से कहां पहुंच गए हैं? कहां पहुंच गए हैं? गया पहुंच गए हैं। और गया का पुराना नाम क्या है? उरुबेला। क्या नाम है? उरुबेला। अभी ध्यान देंगे, जब कभी भी, जब कभी भी हम क्या, मैं तो छत्तीसगढ़ थोड़ी पढ़ा रहा हूं, हम क्या पढ़ रहे हैं? इतिहास पढ़ रहे हैं। तो हमने ये देखा कि इसी उरुबेला वन में, इस उरुबेला वन में महात्मा बुद्ध और महात्मा बुद्ध के साथ पांच कौंडिल्य ब्राह्मण यहां क्या करेंगे? तपस्या करेंगे। और ये सभी एक साथ ये तपस्या करेंगे, करने की शुरुआत करेंगे एक प्रतिज्ञा लेकर कि यहां से हम 12 वर्ष का कठोर क्या करेंगे? परिश्रम करेंगे, कठोर क्या करेंगे? तपस्या करेंगे। तो कितने वर्ष का ये तपस्या करने वाले हैं? 12 वर्ष का। और कहां पर करने वाले हैं? उरुबेला वन में। और यही जो उरुबेला वन है ये आज आधुनिक क्या है? गया है। और इस उरुबेला वन में आपको दो नदी मिलेगी, नाम क्या है? पुनपुन नदी और फाल्गु नदी, जो उस समय क्या था? निरंजना नदी और लीलाजन नदी। क्या नदी है? निरंजना नदी और लीलाजन नदी। अब देखते हैं, होगा ये जब ये दोनों तपस्या करना चालू करेंगे कहां पर? गया में। ये दोनों नहीं, ये पूरे क्या छह लोग। तो होगा ये कि एक समय ऐसा आएगा कि तपस्या करते करते, ये कठोर तपस्या करते, इस कठोर तपस्या को हम काया क्लेश बोलते हैं। क्या बोलते हैं? काया क्लेश। जब ये कठोर तपस्या करेंगे तो एक समय ऐसा आ जाएगा कि गौतम बुद्ध का पूरा शरीर क्या हो जाएगा? गल जाएगा। उनके पूरे शरीर में एक भी जगह आपको मांस नजर नहीं आएगा, पूरे शरीर में सिर्फ और सिर्फ क्या नजर आएंगी? हड्डियां। क्या नजर आएगा? हड्डी। मतलब एकदम पतले हो जाएंगे। एक तो ये राजकुमार, और राजकुमार अब क्या कर रहा है? तपस्या कर रहा है। और ये कोई ऐसा वैसा राजकुमार नहीं थे, ये वो राजकुमार थे जिन्होंने बचपन से ही सिर्फ और सिर्फ क्या देखा है? सुख देखा है। हर प्रकार के ये सुख भोग विलास को, भोग विलास इनको मिल चुका है। किनको? गौतम बुद्ध को। लेकिन इस बार ये क्या कर रहे हैं? एकदम कठोर तपस्या कर रहे हैं, और इस कठोर तपस्या के कारण इनका पूरा शरीर क्या हो चुका है? गल चुका है, और पूरे शरीर में सिर्फ और सिर्फ क्या दिख रहा है? हड्डियां दिख रही हैं। हालत खराब है किसका? किसका? गौतम बुद्ध का। गौतम बुद्ध हमेशा निरंजना नदी के किनारे, किस नदी के किनारे? निरंजना नदी के किनारे क्या करते थे? तपस्या करते थे। निरंजना नदी के किनारे एक पेड़ था, और ये पेड़ कैसा था? पीपल पेड़। क्या पेड़ था ये? पीपल पेड़। इसी पीपल पेड़ के नीचे में, इसी पीपल पेड़ के नीचे में तपस्या करते थे कौन? गौतम बुद्ध। और गौतम बुद्ध का स्थिति क्या हो गया था? खराब। आप देख सकते हो ये सिर्फ और सिर्फ क्या दिख रहा है इनका? हड्डी दिख रहा है, मांस दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। ठीक है, तो गौतम बुद्ध कहां तपस्या कर रहे हैं? उरुबेला वन में। उरुबेला वन आज का क्या है? गया है। अगर उरुबेला वन आज का गया है तो उरुबेला वन में किस नदी में के किनारे कर रहे हैं? निरंजना नदी किनारे। किस नदी किनारे? निरंजना। और यही निरंजना नदी आज वर्तमान का क्या है? पुनपुन नदी। यहाँ निरंजना नदी बह रही है और यहाँ पर एक और नदी बह रही है, कौन सी? लीलाजन। क्या नदी बह रही है? लीलाजन। और इस लीलाजन को हम क्या बोलेंगे? फाल्गु। क्या बोलोगे आप? फाल्गु। इन दोनों नदी के बीच में ये तपस्या कर रहे हैं जिनका नाम क्या है? गौतम बुद्ध। क्या नाम है? गौतम बुद्ध। क्लियर हो रहा है ये? अब होगा ये, होता ये था कि यहां पर ये तो तपस्या कर ही रहे हैं, इनके साथ ये पांच ब्राह्मण भी क्या कर रहे हैं? तपस्या कर रहे हैं। ये पांच ब्राह्मण भी क्या कर रहे हैं? तपस्या कर रहे हैं। ये मोटे हट्टे कट्टे हैं, क्योंकि ये तो शुरू से तपस्या करने की इनकी क्या है? आदत है। और यहां पर ये भी तपस्या कर रहे हैं। ये पांच कौंडिल्य ब्राह्मण और ये कौन? कौन? गौतम बुद्ध। अब होगा ये, यहां पर हमेशा, यहां पर हमेशा एक महिला आ जाती थी। ये बाल है ना महिला का, यहां पर हमेशा एक महिला आ जाती थी और ये महिला अपने हाथों में खीर लेके आती थी, कुछ ना कुछ भोजन लेके आती थी। और इस महिला का नाम क्या था? सुजाता। क्या नाम था? सुजाता। तो देखती थी सुजाता, ये सब क्या कर रहे हैं? कठोर परिश्रम कर रहे हैं। तो हमेशा सुजाता आती थी और इन लोगों को, इन लोगों को भोजन कराने का, ये, ये भोजन कराना चाहती थी। बोलती थी आप लोग इतने भूखे हो, इतने दिन से नहीं खाए हो, कुछ खा लो। तो ये लोग मना कर देते थे। कौन?
कौन? वो पाँच कौंडिल ब्राह्मण, नहीं हमको नहीं खाना, हम बारह साल तक क्या करेंगे? तपस्या करेंगे। लेकिन ध्यान मग्न मतलब ये थोड़ी ना कि एकदम ऐसे पड़े हुए हैं, आइए भाई देरी हुई खाना, ऐसे कर देते होंगे, नहीं, ठीक है। इनका हालत खराब है, किनका? किनका? गौतम बुद्ध का, ठीक है। भाई राजा आदमी है, राजकुमार है, अब राजकुमार तो इतने दिन तक भूखा थोड़ी रह सकता है। तो होगा ये, होगा ये कि रोज आएँगे, रोज इनको, इनके भोजन को अस्वीकारा जाएगा। एक दिन होता है ये कि गौतम बुद्ध की हालत एकदम खराब हो जाती है, उनको लगने लगता है कि ये अब मैं मरने वाला हूँ, अब मेरे से और नहीं हो पाएगा। तो होगा ये, यहाँ से ठीक यहाँ पर एक आदमी था, एक आदमी था जो हाथों में, जो हाथों में क्या रखा था? वीणा रखा था। क्या रखा था? वीणा। ये वीणा बजाने की कोशिश कर रहा था, इसे वीणा बज ही नहीं रहा था। बार बार ये दो काम कर रहा था। एक बार ये वीणे के तार को बहुत कस देता था, तो जब वीणे के तार को जब ये कस देता था वीणा का तार टूट जाता था। तो कभी ये वीणे के तार को ढीला छोड़ देता था, और जब ये ढीला छोड़ता था तो वीणा का वीणा बजता ही नहीं था, वीणा के, के तार से कोई भी आवाज नहीं आता था। तो यहाँ पर एक आदमी जो क्या बजा रहा है, वीणा बजाने की कोशिश कर रहा है। तभी, तभी यहाँ से कुछ नाचने वा, नाचने वाली महिला यहाँ से क्या करती है, निकलती रहती है। और ये नाचने वाली महिला जब यहाँ से निकलती रहती है तो इस वीणा बजाने वाले को देखती है, और वीणा बजाने वाले को देखने के बाद उसका मजाक उड़ाती है और मजाक उड़ा के गाना गाती है। अब वो गाना मैं नहीं गाऊंगा, लेकिन फिर भी वो गाना क्या गाएंगी कि वीणा के तार को ढीला मत छोड़ो, नहीं तो वो बजेगा नहीं, और वीणा के तार को ज़्यादा कसो नहीं, नहीं तो वो टूट जाएगा। अभी गाना कैसे होगा, किस प्रकार से गाना गा रहे होंगे आप लोग सब समझते हो। क्या बोले ये लोग, क्या गाना गा रहे थे? वीणा के तार को ढीला मत छोड़ो, नहीं तो वीणा का तार नहीं बजेगा, वीणा से आवाज नहीं आएगा, और ज्यादा कसो नहीं, नहीं तो वो क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। ये गाना जो है, ये गाना जो है किनके कान में जाएगा? गौतम बुद्ध के। किस कान में जाएगा? गौतम बुद्ध के। फिर गौतम बुद्ध मुड़ेंगे और देखेंगे किसको? इस वीणा वादक को। तब उनके रियलाइज होगा कि जो वीणा है, जो वीणा है वो कौन है? मैं हूं। और जो वीणा का जो तार है वो मेरे द्वारा किया गया क्या है? तपस्या है। अगर, अगर मैं ज्यादा तपस्या करूंगा, अगर मैं ज्यादा तपस्या करूंगा, मतलब वीणा के तार को मैं ज्यादा क्या कर दूंगा? कस दूंगा, तो वीणा का तार क्या हो जाएगा? टूट जाएगा। तो मैं ज्यादा तपस्या करूंगा तो मैं मर जाऊंगा, तब मैं क्या हो जाऊंगा? मर जाऊंगा। और अगर मैं कम तपस्या करूंगा, मतलब मैं वीणा के तार को क्या करूंगा? ढीले छोड़ दूंगा। अगर मैं ढीला छोड़ूंगा तो वीणा का तार नहीं बजेगा, अर्थात अगर मैं कम तपस्या करूंगा तो मुझे किसी प्रकार का ज्ञान नहीं मिलेगा।
तो ना ज्यादा तपस्या करना है ना कम तपस्या करना है, तो मुझे एक काम करना है, मुझे एक मार्ग में चलना है जिसको मैं क्या बोलूंगा? मध्यम मार्ग। क्या बोलूंगा मैं? मध्यम मार्ग। तो मध्यम मार्ग का प्रेरणा या प्रे, या, या प्रणेता कौन है? गौतम बुद्ध है। कौन है? गौतम बुद्ध। तो यहां से ये बात कहेंगे किसका? मध्यम मार्ग का। किसका? मध्यम मार्ग। ठीक है, अब क्या होगा? ये हुआ, ठीक है ना भाई। अब हालत तो खराब होगा ना। अब बारह साल, यहाँ तो एक ही साल हुआ है अभी तक, ठीक है, एक साल भी नहीं हुआ है अभी, पाँच छह महीना ही हुआ है। और पाँच छह महीने में की स्थिति खराब हो गई, और पाँच छह महीने में क्या बोल दिए कि मैं किस और जाऊंगा? मध्यम मार्ग। क्या, क्या मार्ग? मध्यम मार्ग। पाँच छह महीना मतलब एग्जैक्टली उनचास दिन। उनचास दिन ये तपस्या किए हैं। उनचास दिन के बाद इनको बोध हो गया मुझे क्या, क्या, क्या करना है? मध्यम मार्ग चुनना है। क्या चुनना है? मध्यम मार्ग। ठीक है, अब क्या होगा? अब फिर से अरे यार पानी भी पीते होंगे, ठीक है, कुछ ना कुछ खाते तो होंगे, ठीक है, लेकिन ये हाँ तपस्या कर रहे हैं। लेकिन अब यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर बार बार कौन महिला आ रही थी? सुजाता। कौन आ रही थी? सुजाता। इस दिन फिर से सुजाता आई, और इस बार सुजाता के हाथ में राइस पुडिंग था। राइस पुडिंग मतलब खीर था। क्या था? खीर। ये खीर लेके आई। इन लोगों तो मना कर दिए होंगे ऑब्वियसली, नहीं चाहिए। लेकिन जब यहां पर आए ये तुरंत पकड़ लिए, किसको? राइस पुडिंग को खा गए। कौन? कौन? गौतम बुद्ध। और जब ये खाए तो ये पांचों ब्राह्मण क्या हो गए? गुस्सा आ गए। किससे? गौतम बुद्ध से। और गौतम बुद्ध को बोले कि सिद्धार्थ तुम पदभ्रष्ट हो। तुम क्या हो? पदभ्रष्ट हो। तुमने अपना तपस्या तो तोड़ा ही, और साथ में हम सभी का तपस्या तुमने क्या कर दिया? भंग कर दिया। क्योंकि हम सभी एक साथ ये, ये क्या किए थे? प्रण लिए थे कि हम एक साथ बारह साल तक क्या करेंगे? तपस्या करेंगे। लेकिन तुमने सिर्फ उनचास दिनों में ही अपना तपस्या क्या कर दिया? तोड़ दिया। और तुम्हारे तपस्या के कारण हम सभी का तपस्या क्या हो गया? भंग हो गया। तो तुम सिद्धार्थ, तुम क्या हो? पथभ्रष्ट हो। क्या हो? पथभ्रष्ट। तो सिद्धार्थ को पथभ्रष्ट बोलने वाले कौन थे? पांच कौंडिल्य ब्राह्मण। और ये पांच कौंडिल्य ब्राह्मण कौन कौन थे? कौंडिल्य, अस्साजी, वप्पा, भादिया और महानामा। और कौन है? महानामा। ठीक है, लेकिन ये तो खा लिए क्या? राइस पुडिंग। कौन? गौतम बुद्ध। तो गौतम बुद्ध को खीर खिलाने वाली महिला कौन है? सुजाता है। कौन है? सुजाता। तो अब यहां से गौतम बुद्ध अकेले हो जाएंगे। अब गौतम बुद्ध ने एक मार्ग चुन लिया, कौन सा? मध्यम मार्ग। अब मैंने बोला मध्यम मार्ग चुन लिया है, मतलब अब जो बारह वर्ष का जो कठोर तपस्या होगा वो कितने वर्ष में हो जाएगा? छह वर्षों में। कितने वर्षों में जाएगा? छह वर्षों में। हालांकि उनचास दिन इन्होंने पहले ही कंप्लीट कर चुका है। तो अब ये तपस्या कहां जाएगा? छह महीना उनचास दिन टोटल हो जाएगा। उनचास दिन तक इनको बोध हुआ ना क्या?
मध्यम मार्ग का। तो अभी उनचास दिन के बाद छह महीना ये और क्या करेंगे? तपस्या करेंगे। लेकिन ये जो तपस्या होगा वो कैसा होगा? मध्यम मार्ग वाला, ना ज्यादा ना कम। अब ये पानी भी पियेंगे और ये खाना भी खाएंगे और ये तपस्या भी करेंगे। कौन? गौतम बुद्ध। तो होता है ये। अब ये अकेले ही क्या करेंगे? तपस्या करेंगे। तपस्या करते करते छह वर्ष बीत जाएगा और छह वर्ष के बाद, छह वर्ष के बाद इसी पीपल पेड़ के नीचे, इसी निरंजना नदी के किनारे इनको एक ज्ञान की प्राप्ति होगी और वो जो ज्ञान है उस ज्ञान को हम क्या बोलेंगे? निर्वाण ज्ञान। क्या ज्ञान? निर्वाण ज्ञान। तो गौतम बुद्ध को निर्वाण ज्ञान की प्राप्ति कितने वर्ष पश्चात होगा? छह वर्ष। मतलब उनतीस वर्ष के उम्र में अगर इन्होंने क्या किया था? गृह त्याग किया था, तो इसके छह वर्ष पश्चात, इसके छह वर्ष पश्चात इनको क्या हुआ? ज्ञान की प्राप्ति हुई।